हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है usbpcap कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है usbpcap और इंटर कर देना है। इंटर करते ही यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं usbpcap का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कीजिएगा, अपने ब्राउजर की यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, डाउनलोड के नीचे यहाँ पे आपको EXE download करने के लिए मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, डाउनलोड के लिए यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, जहाँ भी आप EXE को सेव करना चाहते हो फोल्डर सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, EXE को ऊपर राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना, अप्लाई कर देना। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप EXE के ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप EXE के ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप करके इंस्टॉल कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको बोलूंगा हमेशा रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके ही एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के लिए। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर से यहाँ पे आपको टिक मार्क कर देना है। फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते ही इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉल कंप्लीट होने के बाद आपके केस में भी यहाँ पे कंप्लीट लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। यदि आप इस सॉफ्टवेयर को ओपन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, दिस पीसी या माई कंप्यूटर दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, सी ड्राइव ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको प्रोग्राम फाइल ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं usbpcap, आपको क्या करना है, ये ओपन कर लेना है। ओपन करते हैं यहाँ पे आपको ये सारा ऑप्शन दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे EXE दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से यूएसबी को कंट्रोल कर सकते हैं। अब आप अपने हिसाब से यहाँ पे यूज कर लीजिएगा। यही आज का हमारा टॉपिक था, आपको करके दिखा दिया। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.